नमस्कार, स्टेट बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ नलिनी सिंह पालीवाल। जिला कलेक्टर ने जिले के समस्त राजस्व अमला और नगर निगम जोन कमिश्नरों की कलेक्टोरेट परिसर स्थित रेड क्रॉस सभा कक्ष में संयुक्त बैठक लेकर जिले में अवैध प्लांटिंग रोकने के संबंध में निर्देश दिए। कलेक्टर गौरव सिंह ने कहा कि नगर पालिका अधिनियम और पंचायती राज अधिनियम के तहत नगर निगम क्षेत्र में संबंधित नगर निगम आयुक्त अवैध कॉलोनी विकास निर्माण को रोकने के लिए सक्षम प्राधिकारी जिनके अनुमति के बिना भूखंडों को टुकड़ों में विक्रय करना या करने के प्रयास को रोकें, ऐसा किए जाने पर संबंधित व्यक्तियों या संस्था को प्रकरण दर्ज कर नोटिस दें। साथ ही मौके में जाकर अवैध निर्माण के संबंध में स्थल पंचनामा और फोटोग्राफ लें, साथ ही पटवारी प्रतिवेदन भी लिया जाए। उन्होंने कहा कि अवैध कॉलोनी के निर्माण की संरचना को नष्ट कर यदि मामला गंभीर प्रकृति का पाया जाता है तब एफआईआर भी कराया जाए। साथ ही उन्होंने कहा कि राजस्व और निगम के प्रत्येक कर्मचारी और अधिकारी संबंधित क्षेत्र पर नजर रखें, जहां पर भी अतिक्रमण या अवैध प्लांटिंग होता दिखे उसे प्रारंभिक में ही रोक दिया जाए। बता दें कि जिला कलेक्टर ने जिले की राजस्व अमला बैठक ली है। बैठक में कई सारे मुख्य बिंदुओं पर बातचीत की गई, जिनमें जिले के अवैध प्लांटिंग रोकने के बारे में भी बातचीत करी गई। आपको बता दें, जिला कलेक्टर ने जिले के समस्त राजस्व अमला और नगर निगम जोन कमिश्नरों की कलेक्ट्रेट परिसर स्थित रेड क्रॉस सभा कक्ष में संयुक्त बैठक लेकर जिले में अवैध प्लांटिंग रोकने के संबंध में दिशा निर्देश दिए। कलेक्टर गौरव सिंह ने कहा कि नगर पालिका अधिनियम और पंचायती राज अधिनियम के तहत नगर निगम क्षेत्र में संबंधित नगर निगम आयुक्त अवैध कॉलोनी विकास निर्माण को रोकने के लिए सक्षम प्राधिकारी जिनके अनुमति के बिना भूखंडों को टुकड़ों में विक्रय करना या करने के प्रयास को रोकें, ऐसा किए जाने पर संबंधित व्यक्ति या संस्था को प्रकरण दर्ज कर नोटिस जारी करें। खेल और युवा कल्याण विभाग खेलो इंडिया और राजनांदगांव जिला हॉकी संघ के संयुक्त तत्वावधान में हॉकी की नर्सरी राजनांदगांव में नए हॉकी खिलाड़ियों को तराशने के उद्देश्य से ग्रीष्मकालीन हॉकी प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया जा रहा है। इस निःशुल्क हॉकी प्रशिक्षण शिविर में लगभग 200 बालक बालिका प्रतिदिन सुबह शाम हॉकी खेल कला का प्रशिक्षण ले रहे हैं। राजनांदगांव शहर के अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम में आयोजित इस ग्रीष्मकालीन हॉकी प्रशिक्षण शिविर को लेकर खेलो इंडिया के हॉकी प्रशिक्षक शकील अहमद ने बताया कि युवा कल्याण विभाग और जिला हॉकी संघ के सहयोग से यहां बच्चों को हॉकी स्टिक और जूते दिए जा रहे हैं। वहीं हॉकी प्रशिक्षण लेने वाले बच्चों का कहना है कि उन्हें हॉकी खेल का बेहतर प्रशिक्षण दिया जा रहा है। अब इस खेल के माध्यम से वे अपने भविष्य को संवारना चाहते हैं। और ऐसे ही आपको बता दें कि ग्रीष्मकालीन में हॉकी का आयोजन किया जा रहा है। खेल और युवा कल्याण विभाग खेलो इंडिया और राजनांदगांव जिला हॉकी संघ के संयुक्त तत्वाधान में हॉकी की नर्सरी राजनांदगांव से नए हॉकी खिलाड़ियों को तराशने के उद्देश्य से ग्रीष्मकालीन हॉकी प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया जा रहा है। इस निशुल्क हॉकी प्रशिक्षण शिविर में लगभग 200 से ज्यादा बालक बालिका प्रतिदिन सुबह शाम हॉकी खेल कला का प्रशिक्षण ले रहे हैं। साथ ही आपको बता दूं कि राजनांदगांव शहर के अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम में आयोजित इस ग्रीष्मकालीन हॉकी प्रशिक्षण शिविर को लेकर खेलो इंडिया के हॉकी प्रशिक्षण शकील अहमद ने बताया कि युवा कल्याण विभाग और जिला हॉकी संघ के सहयोग से यहां बच्चों को हॉकी स्टिक और जूते भी जा रहे हैं। साथ ही बच्चों को हॉकी का प्रशिक्षण देकर बच्चों की हॉकी को बेहतर बनाने के लिए, हॉकी सिखाने के लिए एक बेहतर प्रशिक्षण दिया जा रहा है। प्रशिक्षण में सीखने वाले बच्चों का कहना है कि उन्हें हॉकी खेल का बेहतर प्रशिक्षण दिया जा रहा है। इस खेल के माध्यम से वे अपने भविष्य को संवारना चाहते हैं। और इसी प्रकार से लगभग 200 से ज्यादा बच्चे प्रतिदिन हॉकी खेल रहे हैं और हॉकी के क्षेत्र में प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं। CHHATTISGARH में सुरक्षा बलों की ताबड़तोड़ कार्यवाही से नक्सली बैकफुट पर हैं। जान बचाने के लिए नक्सली लगातार सरेंडर कर रहे हैं। बीजापुर में मुठभेड़ के दौरान जवानों ने 12 माओवादियों को ढेर कर दिया था। अब इसी दौरान नक्सल मोर्चे पर बीजापुर पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है। बता दें कि 30 नक्सलियों ने पुलिस के सामने सरेंडर किया है। सरेंडर करने वालों में महिला और इनामी नक्सली शामिल हैं और इसी के साथ पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है। जी हां, CHHATTISGARH में सुरक्षा बलों की ताबड़तोड़ कार्यवाही से नक्सली अब बैकफुट पर नजर आने लगे हैं। जान बचाने के लिए नक्सली लगातार पुलिस के सामने सरेंडर कर रहे हैं। बीजापुर में मुठभेड़ के दौरान जवानों ने 12 माओवादियों को ढेर कर दिया था। अब इसी दौरान नक्सल मोर्चे पर बीजापुर पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है। 30 नक्सलियों ने पुलिस के सामने खुद सरेंडर किया है। सरेंडर करने वालों में महिला और इनामी नक्सली शामिल हैं और बीजापुर पुलिस को इसी के साथ बड़ी सफलता मिली है, क्योंकि आपको बता दें कि 30 नक्सलियों ने पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया है। सरेंडर करने वालों में महिलाएं और इनामी नक्सली भी शामिल हैं।
बीते दिनों ग्राम कुम्ही डोंगरगढ़ मार्ग में पुल के पास अज्ञात युवक का शव मिलने की सूचना प्राप्त हुई थी। मृतक की पहचान उत्तम जंघेल के रूप में की गई। आपको बता दूँ कि मृतक की मृत्यु संदिग्ध प्रतीत होने पर खैरागढ़ पुलिस ने टीम गठित कर जाँच प्रारंभ की। बारीकी से घटना स्थल पर मृतक के शव का निरीक्षण और साक्ष्य संकलित किया गया। पीएम रिपोर्ट में मृत्यु की पुष्टि गला घोंटकर मारने से हुई, जिसके आधार पर मृतक के मामा के लड़के से पूछताछ की गई। जांच में आरोपी ने बताया कि मृतक का भारतीय जीवन बीमा कंपनी में 40 लाख का दुर्घटना बीमा और बैंक में 40 लाख का दुर्घटना बीमा और 30 लाख रुपए दो गाड़ी के लिए फाइनेंस था। साथ ही फाइनेंस कंपनी के अनुसार यदि फाइनेंस अवधि में मृत्यु या कोई दुर्घटना हो जाती है तो उसके नाम पर लिए गए सारे लोन की रकम इंश्योरेंस कंपनी भुगतान करेगी। अब इस रकम के लालच में आकर आरोपी ने योजनाबद्ध तरीके से अपने दो साथियों के साथ मिलकर उत्तम सिंह को मारने का प्लान बनाया और उत्तम को कार दिलाने के बहाने डोंगरगढ़ बुलाया और उसे शराब पिलाकर गमछे से गला घोंटकर उसकी हत्या कर दी। बीमे की रकम हथियाने के लिए पूरी हत्या का मामला। बीमा रकम हथियाने के लालच में आकर युवक ने की एक दूसरे युवक की हत्या। बता दें कि मृतक का एलआईसी कंपनी में 40 लाख का दुर्घटना बीमा था। इसी बीमे के चलते मृतक को मौत के घाट उतार दिया गया। मामा के लड़के ने ही मृतक को मौत के घाट उतारा। साथ ही आपको बता दूँ कि बीमा रकम हथियाने के लिए लालच में आकर की हत्या। बता दें, बीते दिनों ग्राम कुम्ही डोंगरगढ़ मार्ग में पुलिस के पास अज्ञात युवक का शव मिलने की सूचना प्राप्त हुई थी। मृतक की पहचान उत्तम जंघेल के रूप में की गई। जब मृतक की मृत्यु संदिग्ध प्रतीत होने पर खैरागढ़ पुलिस ने टीम गठित कर जाँच प्रारंभ की तो पता चला कि मृतक की मृत्यु के पीछे मृतक के मामा के ही बेटे का हाथ है। पूरा मामला बीमा रकम को हड़पने को लेकर था। खबर मध्य प्रदेश के मुरैना से है। मुरैना में जमीनी विवाद को लेकर दो पक्षों में जमकर लड़ाई हुई। लड़ाई इतनी ज्यादा बढ़ गई कि पहले जमकर पत्थरबाजी हुई और फिर गोलियाँ चली, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर अब वायरल हो रहा है। बता दें कि वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि जैतपुर गाँव के खेतों में ग्रामीण जमकर पत्थरबाजी और गोलियाँ चलाते दिखाई दे रहे हैं। गनीमत रही कि इस लड़ाई में किसी तरह की जनहानि नहीं हुई। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। पूरा मामला मध्य प्रदेश के मुरैना का है। बता दें, मुरैना में जमीनी विवाद को लेकर दो पक्षों में पहले झड़प हुई और फिर वो झड़प लड़ाई में बदल गई। लड़ाई इतनी ज्यादा बढ़ गई कि पहले जमकर पत्थरबाजी हुई और फिर गोलियाँ चलने लगी, जिसका वीडियो अब सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल है। देखिए, स्क्रीन पर वीडियो के माध्यम से आप देख सकते हैं। वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि किस प्रकार से जैतपुर गांव के खेतों में ग्रामीण जमकर पत्थरबाजी और गोलियां चलाते हुए नजर आ रहे हैं। गनीमत रही कि इस लड़ाई में किसी तरह की जनहानि नहीं हुई। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। खबरों में आगे बढ़ते हुए बता दूं कि खबर JHARKHAND से है। लोकसभा सीट से BJP प्रत्याशी संजय सेठ की जीत को सुनिश्चित करने के लिए पार्टी के प्रदेश कार्यालय में पार्टी पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं की बैठक हुई। बैठक में जोर दिया गया कि कार्यकाल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जरिए देश हित में किए गए कार्यों और सांसद संजय सेठ के द्वारा क्षेत्र में किए गए विकास कार्यों, उपलब्धियों से ज्यादा से ज्यादा लोगों को अवगत कराया जाएगा ताकि आम लोगों का BJP को समर्थन मिल सके। वहीं बैठक में क्षेत्र से मिल रही फीडबैक से BJP कार्यकर्ताओं ने उत्साह व्यक्त किया है। बैठक में रमाकांत महतो समेत कई लोग मौजूद रहे। BJP नेता संजय सेठ की जीत को सुनिश्चित करने के लिए कार्यकर्ताओं और नेताओं ने एक बैठक की। BJP कार्यालय में इस बैठक के दौरान किस प्रकार से रणनीतियां बनानी है उसको लेकर चर्चा की गई। साथ ही प्रत्याशी के समर्थन में जनता से कैसे वोट मांगना है उसको लेकर भी चर्चा की गई। आपको बता दें, इस दौरान भारतीय जनता पार्टी की उपलब्धियां, विकास कार्यों से ज्यादा से ज्यादा लोगों को अवगत कराए जाने की बात कही गई ताकि आम लोगों को BJP को समर्थन मिल सके। तो वहीं बैठक में क्षेत्र से मिल रही फीडबैक से BJP कार्यकर्ताओं ने उत्साह व्यक्त किया और बैठक में रमाकांत महतो समेत कई लोग मौजूद रहे। धनबाद संसदीय क्षेत्र से कांग्रेस प्रत्याशी अनुपमा सिंह अपने जनसंपर्क अभियान के दौरान धनबाद के बैंक मोड़ बड़ा गुरुद्वारा में आयोजित लंगर कार्यक्रम में सम्मिलित हुई, जहां सर्वप्रथम उन्होंने गुरुद्वारा में माथा टेक आशीर्वाद दिया, साथ ही प्रसाद ग्रहण किया। यहां वो लंगर में स्वयं से श्रद्धालुओं को भोजन वितरित करते नजर आई, तो इसके बाद खुद भी लंगर में प्रसाद ग्रहण किया, साथ ही थालियां धोकर सेवा कार्य में सहभागिता भी बनी। आपको बता दें कि अनुपमा सिंह ने कहा कि लंगर में आकर सेवा करने का आज मुझे सौभाग्य मिला है, सेवा के कार्य करके मुझे काफी अच्छा लगा है। साथ ही धनबाद के खालसा होटल के मामले में अनुपमा सिंह ने कहा कि होटल के मालिक शेरा सिंह को अपनी होटल बेचकर धनबाद से जाना पड़ा, ये बेहद निंदनीय है।
धनबाद में भय का वातावरण खत्म हो, इसका प्रयास करूँगी। अनुपमा समर्थक लकी सिंह ने कहा कि आज अनुपमा ने गुरुद्वारे आकर माथा टेका, गुरु के आगे अरदास लगाई है, जीत का सेहरा उनके माथे बंधे, ये आशीर्वाद मांगा है। तो वहीं अनुपमा समर्थक सतपाल सिंह वोकरा ने कहा कि धनबाद में सालों से भय का आतंक व्याप्त है। खालसा होटल के मालिक शेरा सिंह, जिन्हें भय के कारण यहां से जाना पड़ा, निश्चित ही अब धनबाद में परिवर्तन दिखेगा और धनबाद की जनता को भयमुक्त वातावरण जल्द ही मिलेगा। गिरिडीह लोकसभा क्षेत्र में सुशासन दल समर्थित निर्दलीय महिला प्रत्याशी उषा सिंह का प्रचार वाहन रवाना हुआ। प्रचार वाहन को सुशासन दल के प्रदेश अध्यक्ष राम किगर पांडे और उषा सिंह ने झंडा दिखाकर रवाना किया। इस प्रचार वाहन के माध्यम से गिरिडीह लोकसभा के विभिन्न क्षेत्रों का दौरा कर गोमिया विधानसभा में भ्रमण किया गया। परिवर्तन का संकल्प उषा सिंह एक विकल्प के नारे के साथ ये प्रचार वाहन क्षेत्र में घुमाया जाएगा। बता दूं कि मतदाताओं के बीच गिरिडीह संसदीय क्षेत्र की समस्याओं को जाना और जल्द ही इसका निराकरण करने का आश्वासन भी दिया गया। खबर बोकारो से है। बोकारो जिले में मतदान प्रतिशत बढ़ाने को लेकर जिला प्रशासन तत्परता के साथ काम कर रहा है। अब इसी को लेकर भारत निर्वाचन आयोग के निर्देश पर स्वीप प्रोग्राम के तहत बोकारो के सेक्टर पांच स्थित पुस्तकालय मैदान में स्वास्थ्य कर्मी सहित बाकी लोगों ने मतदान प्रतिशत बढ़ाने को लेकर शपथ ली है। बोकारो डीडीसी संदीप कुमार ने सभी को शपथ दिलाई। इस दौरान एक मतदाता जागरूकता जुलूस भी निकाला गया, जिसमें लोगों को मतदान प्रतिशत बढ़ाने की अपील करते हुए मतदान को लेकर कई जानकारियां भी दी गईं। डीडीसी संदीप कुमार ने बताया कि राष्ट्रीय मानक के मुताबिक मतदान प्रतिशत जिले का अच्छा हो, इसके लिए ये प्रोग्राम चलाया जा रहा है। जेएमएम के जिला अध्यक्ष मुश्ताक आलम के नेतृत्व में इंडिया इतिहाद के लीडरों ने निर्वाचन आयोग में निर्वाचन आयोग से मिलकर BJP के खिलाफ वोटरों को भ्रमित करने और मतदान को प्रभावित करने का आरोप लगाते हुए कार्यवाही करने की मांग की है। निर्वाचन आयोग से मुलाकात के बाद मीडिया से बात करते हुए जेएमएम के मुश्ताक आलम और कांग्रेस नेता मुंजनी ने कहा कि JHARKHAND में प्रथम चरण के चुनाव के दौरान लोहरदगा लोकसभा क्षेत्र में BJP कार्यकर्ताओं ने वोटरों को मोदी की तस्वीर लगी पर्ची बांटी गई थी, जो सरासर आचार संहिता के खिलाफ है और ये मतदान को प्रभावित करने वाला कदम भी है। हम लोगों ने इसी मामले को लेकर निर्वाचन आयोग से मुलाकात की और उन्हें ज्ञापन सौंपा है। अब इस मामले को गंभीरता से लेते हुए कार्यवाही करें ताकि निष्पक्ष चुनाव कराने का संकल्प पूरा हो।
चौथे दौर का चुनाव शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हुआ। सभी जगह से ईवीएम वापस आ गया है। ये जानकारी मुख्य चुनाव आयुक्त JHARKHAND के रवि कुमार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी। उन्होंने कहा कि चारों लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत कुल नौ जिले पड़ते हैं। इसमें तेरह बूथ को नक्सल मुतासरा करार दिया गया है। इसके मद्देनजर वाफिर तादाद में सिक्योरिटी जवानों को तैनात किया गया था। इन सभी जवानों को जिला मुख्यालय में लाया गया, जहां स्ट्रांग रूम बनाए गए हैं। साथ ही बता दूं कि चुनाव आयुक्त ने आगे जानकारी देते हुए कहा कि कई मायनों में चुनाव ट्रिकी रहा, क्योंकि इन चार लोकसभा क्षेत्र में 24 ऐसे लोकेशन थे जहां पहली बार लोगों ने मतदान किया। ये सारे लोकेशन नक्सल प्रभावित हैं। इन लोकेशन में पहली बार मतदान हुआ तो ये हम सब के लिए एक बड़ी कामयाबी है। साथ ही उन्होंने कहा कि पोलिंग के दौरान कुल बारह मामले दर्ज हुए हैं। इसमें दस मामले आचार संहिता से जुड़े हुए हैं। गोपालगंज विजयपुर प्रखंड के बिलरुआ गांव से एक युवती की गला घोंटकर हत्या करने की खबर सामने आई है। वहीं एक युवक की बॉडी उसके घर से महज 500 मीटर की दूरी पर एक मक्के के खेत से मिली है। बता दें कि युवक और युवती का शव आसपास ही मिलने से गांव में सनसनी फैल गई है और गांव में कई तरह की चर्चाएं शुरू हो गई हैं। गांव के लोग इस हत्या को प्रेम प्रसंग से जोड़कर देख रहे हैं, तो वहीं गांव से कुछ ही दूरी पर शव का मिलना अब ये हत्या ऑनर किलिंग है या कोई दुश्मनी, इसकी जांच पड़ताल में पुलिस लगी हुई है। वहीं घटना के संबंध में मृतका के पिता ने बताया कि मृतका शौच के लिए निकली थी। देर रात तक जब वो घर नहीं लौटी तो घर वाले उसे ढूंढने लगे। वहीं गांव के ही एक लड़के की गायब होने की सूचना मिली और गांव के सभी लोग युवक और युवती को खोजने लगे। इसी दौरान गांव के लोगों ने गांव से बाहर कुछ ही दूरी पर युवती का शव देखा तो वहीं नजदीक जाकर देखने पर लोगों ने देखा कि लड़की का गला कटा काट कर हत्या कर दी गई है। वहीं खोजबीन के तहत एक मक्के के खेत से युवक की बॉडी भी लोगों ने बरामद की। वहीं नजदीक से जाकर लोगों ने जब देखा कि युवक की गला रेत कर हत्या करने की कोशिश की गई है, लेकिन वो अभी जिंदा है। युवक के परिजनों ने तुरंत युवक को लेकर देवरिया सदर अस्पताल पहुंचे और प्राथमिक उपचार के बाद चिकित्सकों ने उसे गोरखपुर बेहतर इलाज के लिए रेफर कर दिया।
खबरों में आगे बढ़ते हुए बता दूं कि लोकसभा चुनाव प्रचार और चार चरणों की वोटिंग के बीच रघुराज प्रताप सिंह यानी कि राजा भैया ने जनता से अपने पसंद और विवेक के आधार पर मतदान करने की अपील की है। अभी तक के चुनाव में राजा भैया ने किसी भी पार्टी का समर्थन नहीं किया था। राजा भैया के इस ऐलान को कौशाम्बी में BJP के लिए तगड़ा झटका माना जा रहा है। तो वहीं उत्तर प्रदेश के जनसत्ता दल यानी कि लोकतांत्रिक के मुखिया राजा भैया ने लोकसभा चुनाव में किसी भी दल को समर्थन न देने का ऐलान भी कर दिया है। उन्होंने जनता से अपील की है कि वो अपने विवेक और अपनी पसंद से मतदान करें। इस ऐलान से पहले कौशाम्बी से BJP उम्मीदवार और मौजूदा सांसद विनोद सोनकर, केंद्रीय मंत्री संजीव बलियान ने बेंती में कुंडा कोठी पहुंचकर रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया से मुलाकात की थी। राजा भैया और BJP नेताओं के साथ मुलाकात की तस्वीर जैसे ही सामने आई, लोकसभा सीट के चुनावी समीकरण बदलने की चर्चा शुरू हो गई थी। वहीं कौशाम्बी लोकसभा सीट का चुनावी समीकरण यहां की तीन विधानसभा सिराथू, मंझनपुर और चायल के अलावा प्रतापगढ़ की दो विधानसभा बाबागंज और कुंडा तय करती हैं। यही वजह है कि बलियान और सोनकर राजा भैया से मिलने पहुंचे थे। मुलाकात के बाद राजा भैया ने ऐलान कर दिया कि एक तरह से BJP को भी झटका देने का काम किया है।
देखिए, पहले तो हम ये बता दें कि जो मतदान हमने किया था उसकी कोई शर्त नहीं थी, कोई मांग नहीं थी और कोई नखरे भी नहीं थे। होता है कई बार बात बनती है, कई बार नहीं बनती है, उसमें मन छोटा करने की आवश्यकता नहीं।
आपने पार्टी बनाई, आपने तुरंत चुनाव लोकसभा का लड़ा भी था और काफी अच्छे अंतर भी दिखे थे, लेकिन इस बार ऐसा क्या हो गया कि आपने चुनाव नहीं लड़ा?
उसका कारण हमने बताया आपको।
ठीक है,
सर, एक, एक सवाल। नवंबर 18 में पार्टी बनने के बाद छह महीने के अंदर लोकसभा के चुनाव हुए, जिसमें दो विधानसभा हम लोग जीते, लेकिन तीन में हमको सफलता नहीं मिली। तो इस बार ये था कि यदि गठबंधन होता है तो देखा जाएगा।
पूर्व सांसद धनंजय सिंह ने भारतीय जनता पार्टी के समर्थन का अपने समर्थकों के साथ बैठक के बाद ऐलान किया। धनंजय सिंह ने कहा कि प्रदेश में चल रही है एक अच्छी सरकार, इसलिए भारतीय जनता पार्टी का हम लोग समर्थन करेंगे। अपने गांव बंसफा के शेरवा गांव के पास बैठक के बाद पूर्व सांसद धनंजय सिंह ने ये बातें कही हैं। और इसी के साथ फिलहाल के लिए स्टेट बुलेटिन में मेरे साथ बस इतना ही। नमस्कार।